तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। सो फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu grammar यानी कि उर्दू कवायद को पढ़ने वाले हैं और एकदम स्टार्टिंग से मैं आप लोग को पढ़ा रही हूँ ताकि किसी भी तरह का कोई भी डाउट आप लोग के माइंड में ना हो, कोई भी टॉपिक ना छूटे। और जब कोई भी टॉपिक नहीं छूटेगा तो Urdu grammar से एक भी क्वेश्चन आप लोगों के फाइनल एग्जाम में नहीं छूटेगा, ठीक है। तो हर एक टॉपिक को सिलसिलेवार तरीके से आप लोग को कंप्लीट कराया जा रहा है। और आज ये समझिए कि सेकंड क्लास है, इसके पहले मैं आप लोग को वाहिद जमा पढ़ाई थी। अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो लिंक जो है ना, प्लेलिस्ट का लिंक ही इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। लिंक पर क्लिक करेंगे तो पूरा प्लेलिस्ट खुल जाएगा। अब जितना भी Urdu grammar का वीडियो है उसी प्लेलिस्ट में डाला जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। लिंक पर क्लिक करेंगे तो प्लेलिस्ट खुलेगा, उसी में वो वाहिद जमा का वीडियो मिल जाएगा आप लोगों को। वहाँ पर मैं वाहिद जमा को याद रखने का ट्रिक बताई हूँ और वाहिद जमा को बताया गया है, तो वो वीडियो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। वाहिद जमा से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मेक श्योर कि आप लोग वो वीडियो देख चुके हो। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उर्दू कवायद को आगे बढ़ाते हैं, उर्दू कवायद के अगले टॉपिक को पढ़ते हैं। और हाँ, स्टार्टिंग में ही आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों को शेयर करना है। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को शेयर करना है। शेयर करने में आप लोग बहुत कंजूसी करते हैं, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, व्हाट्सएप ग्रुप जितने भी है उसमें शेयर कर दें, स्टेटस हो सके तो लगा दीजिएगा, ठीक है। इससे हमें हेल्प मिलेगा। आप यूँ कह सकते हैं कि जिस तरह से आप लोग इस वीडियो का लाभ उठा रहे हैं उसी तरीके से सोचिए कि अगर इस वीडियो से दूसरे किसी का भला हो जा रहा है, आपके शेयर करने से भला हो जा रहा है, उसका डाउट और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जा रहा है, तो फिर इससे बड़ी खुशी की बात और क्या हो सकती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उर्दू कवायद। सबसे पहले उर्दू कवायद के मतलब टॉपिक को हम लोग पढ़ने वाले हैं और जिस जिस टॉपिक को पढ़ेंगे उस टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोग के एग्ज़ाम में, ये मैं आप लोगों को बताते चलूँगी। देखिए, क्वेश्चन पूछा गया था बोर्ड एग्ज़ाम में कि उर्दू कवायद के उर्दू कवायद को कितने हिस्सों में बांटा गया है या फिर उर्दू कवायद के कितने हिस्से हैं। तो याद रखिएगा, उर्दू कवायद को ना पांच हिस्सों में बांटा गया है, पांच भागों में बांटा गया है। याद रखना है, Urdu grammar यानी कि उर्दू कवायद को कितने भागों में बांटा गया है, कितने पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, तो फाइव पार्ट्स, ठीक है। पहला है इल्म हिज्जा, पहले भाग का नाम है, पहले हिस्से का नाम है इल्म हिज्जा, दूसरा का नाम है इल्म सर्फ, तीसरा का नाम है इल्म नहव, चौथा का नाम है इल्म बलागत या फिर इसी को इल्म बयान भी कहते हैं, और पांचवा का नाम है इल्म उरूज़। तो ये पांच हिस्से हैं उर्दू कवायद के, ठीक है ना। पहला जो हिस्सा है इल्म हिज्जा, इसमें हम लोग सिर्फ हर्फ यानी कि लेटर्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद से जो दूसरा हिस्सा है इल्म सर्फ, इसमें हम लोग लेटर से बने लफ्ज़ के बारे में पढ़ते हैं, यानी कि वर्ड्स को पढ़ा जाता है, उर्दू के वर्ड्स को पढ़ते हैं हम लोग इल्म सर्फ के अंतर्गत। और तीसरा जो हिस्सा है इल्म नहव, इसमें हम लोग जुमला यानी कि सेंटेंस पढ़ते हैं, उर्दू के सेंटेंसेस को किस तरह से बनाया जाता है, ठीक है ना। और जो है ना बनाने का क्या स्ट्रक्चर होता है, जिस तरह इंग्लिश में होता है subject plus verb one plus object, उसी तरीके से उर्दू में जुमले के बारे में आप लोगों को पढ़ना होता है, यानी कि सेंटेंस के बारे में। और उसी तरीके से चौथा जो हिस्सा है वो है इल्म बलागत यानी कि इसी को इल्म बयान भी कहते हैं। इसमें आप लोग जुमला और लफ्ज़ यानी कि लफ्ज़ और जुमला दोनों के बारे में पढ़ा जाता है, लफ्ज़ और जुमलों दोनों से बहस होती है, ठीक है। और पांचवा जो लास्ट हिस्सा है, आखिरी हिस्सा, इल्म उरूज, इस हिस्से के अंतर्गत, इस पाठ के अंतर्गत हम लोग शेर व शायरी के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। रदीफ़, काफ़िया, मतला, हुस्न मतला, ठीक है, इसमें शायरी के बारे में आप लोग को पढ़ना होता है। तो ये हो गया पांच हिस्सा उर्दू कवायद का। और ये पांचों हिस्सों को अगर आप लोग पढ़ लेते हैं ना एकदम बेहतरीन अंदाज से, एकदम बारीकी से अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो समझिए कि उर्दू कवायद के आप मास्टरमाइंड बन जाएंगे। क्योंकि पांचों हिस्सों को पढ़ लेने के बाद अब बचा ही क्या है उर्दू कवायद में। उर्दू कवायद को ही पांच भागों में बांटा गया और जब आप लोग पांचों हिस्से को वन बाई वन करके पढ़ लेंगे तो फिर उर्दू कवायद में अब बचेगा ही क्या। समझिए कि आप उर्दू के मास्टरमाइंड बन गए, उर्दू कवायद के मास्टरमाइंड बन गए। तो फिर मैं आप लोगों को पूरा पांचों हिस्सा नहीं पढ़ाने वाली हूँ, क्योंकि पांचों हिस्सा पढ़ने जाएंगे तो इसके लिए समय लगेगा। जो आप लोग के टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वो पढ़ाया जाएगा। यहाँ पर इल्म हिज्जा से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, जो जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है वो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बता दिया जाएगा। उसके बाद से नेक्स्ट वीडियो में इल्म सर्फ से जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है वो टॉपिक पढ़ा दिया जाएगा। मतलब डीपली नहीं पढ़ाऊँगी, जो जो इम्पॉर्टेंट है क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए वही पढ़ाया जाएगा। लेकिन अगर आप लोग को डीपली पढ़ना है तो डीपली मैं ऑलरेडी Urdu grammar पढ़ा चुकी हूँ, मतलब डीपली पढ़ाया जाता है ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी पर, जो हमारा ऑफिशियल एक और चैनल है वहीं पर। मतलब अगर अगर आप लोग चाहते हैं कि स्टार्टिंग से इल्म हिज्जा पढ़े, इल्म सर्फ पढ़े, इल्म नहव एक एक करके बारीकी से पढ़े और पूरा उर्दू कवायद के मास्टरमाइंड बन जाए, तो फिर आप लोग सर्च करें ज्ञापन एंट्रेंस एकेडमी, वो हमारा एक और ऑफिशियल चैनल है और वहाँ पर आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा और वहाँ से आप लोग Urdu grammar को पढ़ सकते हैं, उर्दू कवायद को पढ़कर मास्टरमाइंड बन सकते हैं, ठीक है। तो खैर आज के इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं। ये पांचों हिस्सा I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से रिवाइज़ कर देती हूँ। पहला है जो हिस्सा है इल्म हिज्जा, इसमें हम लोग किस चीज़ के बारे में पढ़ते हैं, हर्फ यानी कि लेटर्स, उर्दू के जितने भी लेटर हैं, अक्षर, उसके बारे में पढ़ा जाता है। दूसरा जो दूसरा जो हिस्सा है इल्म सर्फ, इसके अंतर्गत हम लोग लफ्ज़ यानी कि वर्ड्स के बारे में पढ़ते हैं, शब्द के बारे में पढ़ते हैं। उर्दू के जितने भी लफ्ज़ हैं कैसे बनते हैं, अलग अलग लफ्ज़ का मानी क्या है, प्रोनाउंसिएशन, तलफ़्फ़ुज़ के बारे में, ठीक है, ज़बर ज़ेर पेश की मतलब थोड़ी सी गड़बड़ी हो जाने के बाद लफ्ज़ का मानी भी बदल जाता है, ठीक है। उसी तरीके से तीसरा जो हिस्सा है इल्म नहव, इसमें हम लोग उर्दू के सेंटेंसेस यानी कि जुमलों के बारे में पढ़ते हैं। चौथा हिस्सा इल्म बलागत यानी कि इसको इल्म बयान भी कहते हैं, इसके अंतर्गत हम लोग लफ्ज़ और जुमला दोनों के बारे में पढ़ते हैं, लफ्ज़ और जुमलों दोनों के साथ बहस होती है। पांचवा जो हिस्सा है इल्म उरूज़, इसमें हम लोग शेर और शायरी के बारे में पढ़ते हैं। I hope आप लोगों को यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर समझ में आया यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है तो लाइक फटाफट ठोक दीजिए, फटाफट लाइक ठोक दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और वीडियो को शेयर कर दीजिए, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और। अगला जो टॉपिक है वो है Huroof e tahajji.
Huroof e tahajji, अब आप लोग सोच रहे होंगे ओ my God, Huroof e tahajji बड़ा ही टफ नाम लग रहा है, ये क्या है? Huroof e tahajji कुछ ज़्यादा टफ चीज़ नहीं है, बहुत ही आसान चीज़ है। Huroof e tahajji को ही कहा जाता है इंग्लिश में अल्फ़ाबेट और हिंदी में कहा जाता है वर्णमाला। इंग्लिश अल्फ़ाबेट पढ़े होंगे ना, A B C D, A से लेकर जेड तक जितने भी लेटर्स हैं उसको सजा दिया जाता है, उसको अल्फ़ाबेट कहा जाता है, इंग्लिश अल्फ़ाबेट। उसी तरीके से हिंदी में आप लोग वर्णमाला पढ़े होंगे, क ख ग घ, यानी कि क से लेकर ज्ञ तक के जितने भी अक्षर हैं, मतलब उन सभी को क्रम में सजाकर लिख दिया जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, वर्णमाला कहा जाता है। उसी तरीके से उर्दू के जितने भी लेटर्स हैं ना, उर्दू के जितने भी अक्षर हैं अलिफ बे पे, तो अलिफ से लेकर बड़ी ए तक जितने भी हर्फ हैं उन सभी हर्फ को सिलसिलेवार तरीके से क्रम से सजा कर लिख दिया जाता है, तो उसी को कहा जाता है Huroof e tahajji. तो क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया था कि Huroof e tahajji में हुरूफ़ की तादाद कितनी है, ठीक है। और ऑप्शन तो उतने खैर अच्छे तरीके से मुझे याद नहीं है। मान लीजिए ऑप्शन ए में दिया होगा 37, बी में दिया होगा 54, सी में दिया होगा 52, सी में दिया रहेगा 64। तो what is the right answer of this question? Huroof e tahajji की जो तादाद है, यानी कि उर्दू जो अल्फ़ाबेट है उसमें हुरूफ़ लेटर्स की जो संख्या है वो याद रखिएगा 52 है। कितना है? 52, 52 लेटर्स है Huroof e tahajji में, यानी कि उर्दू जो अल्फ़ाबेट है Huroof e tahajji, यानी कि अलिफ से लेकर बड़ी ए तक जितने भी लेटर हैं उन लेटर्स की संख्या कितनी है, नंबर कितना है, तो 52 याद रखना है। Huroof e tahajji में हुरूफ़ यानी कि लेटर्स की तादाद संख्या है 52, ठीक है। ये क्वेश्चन अगर पूछता है आप लोगों के एग्जाम में तो छोड़ कर नहीं आना है। अब आगे बढ़ते हैं। यही जो Huroof e tahajji है यानी कि उर्दू अल्फ़ाबेट, इसको दो भागों में बांट दिया गया है, हुरूफ़ मुफरद और दूसरा है हुरूफ़ मुरक्कब। पहला क्या है? हुरूफ़ मुफरद और दूसरा है हुरूफ़ मुरक्कब। मतलब ये जो 52 लेटर्स है इसको भी दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है, दो भागों में बांट दिया गया है। इन 52 जो लेटर्स है Huroof e tahajji में जो 52 हुरूफ़ है यानी कि लेटर्स है, अक्षर है, उसमें से 37 लेटर्स को कहते हैं हम लोग हुरूफ़ मुफरद और बचा 15 लेटर तो उसको कहते हैं हम लोग हुरूफ़ मुरक्कब। क्यों कहते हैं हुरूफ़ मुफरद? क्योंकि हुरूफ़ मुफरद वो हुरूफ़ होते हैं जो सिंगल होते हैं, ठीक है, मतलब उसमें कोई दूसरा हुरूफ़ नहीं होता है। जैसे कि अलिफ़ हो गया, बे हो गया, पे हो गया। अलिफ़ अपने आप में अकेला है, सिंगल है, अलग है। बे अपने आप में अकेला है, पे अपने आप में अकेला है। तो ये अलिफ़ बे पे जो सिंगल हुरूफ़ है ना उसको कहा जाता है हुरूफ़ मुफरद, जो कि जिसकी संख्या 37 है। और हुरूफ़ मुरक्कब उस तरह के हुरूफ़ को कहते हैं जो दो हुरूफ़ से मिलकर बना हो, जैसे कि बे में है मिलाकर भे पढ़ा जाता है ना, पे में है मिलाकर फे, ठीक है, काफ में है मिला के खे। तो।
काफ और प्लस हे दोनों को मिलाकर खे बनता है। बे प्लस हे यानी कि इसमें दो Huroof है, बे प्लस हे यानी कि बे और हे दो Huroof मिलकर एक भे बन रहा है, यानी कि नया Huroof बन रहा है, ठीक है। तो Huroof मुरक्कब उसी तरह के Huroof को कहते हैं जो दो Huroof से मिलकर बना हो। तो बे में मिला के बे, पे में मिला के फे, ठीक है। इस तरह से जितने भी Huroof हैं उस तरह के Huroof को कहा जाता है Huroof मुरक्कब और इसकी संख्या कितनी है, पंद्रह है, ठीक है। तो हो सकता है कि आप लोग के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे तो छोड़ कर नहीं आना है। Huroof मुफरद की तादाद कितनी है, थर्टी सेवन, और Huroof मुरक्कब की तादाद कितनी है, फिफ्टीन यानी कि पंद्रह। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पर थोड़ा एक्स्ट्रा मैं पॉइंट लिख दी हूँ। उर्दू का रस्मुल ख़त क्या है? रस्मुल ख़त का मतलब होता है लिपि। जिस तरह आप लोग जानते होंगे हिंदी का लिपि क्या है, देवनागरी, यानी कि हिंदी जो है ना देवनागरी स्टाइल में लिखा जाता है। उसी तरीके से उर्दू का जो रस्मुल ख़त है वो है अरबी और फ़ारसी, यानी कि उर्दू जो जिस स्टाइल में लिखा जाता है ना वो अरबी स्टाइल में भी लिखा जाता है और फ़ारसी स्टाइल में भी लिखा जाता है। यानी कि लिपि का मतलब क्या है, रस्मुल ख़त का मतलब क्या है, स्टाइल, लिखने का स्टाइल। जैसे कि हिंदी का लिपि है देवनागरी, यानी कि हिंदी जो लिखा जाता है वो देवनागरी स्टाइल में लिखा जाता है। उसी तरीके से उर्दू का जो रस्मुल ख़त है वो है अरबी और फ़ारसी। याद रखिएगा उर्दू की जो लिपि है वो है अरबी और फ़ारसी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उर्दू का मानी लश्कर होता है, ये भी याद रखिएगा, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। उर्दू का मानी क्या, लश्कर, फ़ौज। और ये कहा जाता है, और कहा जाता है क्या, ये रियलिटी भी है कि उर्दू जो है ना अलग अलग ज़ुबानों से मिलकर बनी हुई है। फ़ारसी ज़ुबान, अरबी ज़ुबान, हिंदी ज़ुबान, यानी कि फ़ारसी ज़ुबान के भी कुछ लेटर्स हैं, अरबी ज़ुबान के भी कुछ लेटर्स उर्दू में आए हैं, हिंदी ज़ुबान के भी कुछ लेटर्स आए हैं, मतलब अलग अलग भाषाओं से मिलकर बना हुआ है उर्दू भाषा, ठीक है। जिस तरह से एक गुलदस्ते में अलग अलग रंग के फूल डाल दिए जाते हैं तो गुल गुलदस्ते की खूबसूरती बढ़ जाती है, उसी तरीके से उर्दू ज़ुबान जो है ना ये अलग अलग भाषाओं से मिलकर बनी हुई है, इसी वजह से उर्दू ज़ुबान, उर्दू भाषा की खूबसूरती बढ़ जाती है। और सबसे खूबसूरत ज़ुबान है उर्दू ज़ुबान, उर्दू भाषा, ठीक है। सभी लोग जो है ना उर्दू ज़ुबान ही बोलते हैं। सोचिए अगर उर्दू ज़ुबान नहीं रहता, उर्दू भाषा नहीं रहता तो क्या होता। जितने भी गाने लिखे जाते हैं वो भी ज़्यादातर उसमें उर्दू ज़ुबान के लफ्ज़ का ही यूज़ किया जाता है। अब मान लीजिए एक गाना है, दिल गलती कर बैठा है, गलती कर बैठा है दिल, ठीक है, इसमें दिल जो वर्ड है वो उर्दू ज़ुबान का ही है। उसके बाद से गलती करना उर्दू ज़ुबान का ही है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे गाने देखने को मिल जाएंगे जिसमें उर्दू लफ्ज़ यूज़ किया जाता है। अगर वो उर्दू लफ्ज़ हटा दिया जाए तो गाना का जो सीक्वेंस है ना वो बिगड़ जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना है, उर्दू का मानी क्या, लश्कर। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थोड़ा Huroof के बारे में और डिटेल्स आप लोगों को बता देती हूँ, ताकि इल्म हिज्जा से, इल्म हिज्जा में हम लोग किसके बारे में पढ़ते हैं, सिर्फ Huroof के बारे में पढ़ते हैं। तो अभी आप लोग किस चीज़ के बारे में पढ़ रहे हैं, Huroof के बारे में पढ़ रहे हैं। Huroof e tahajji की तादाद बावन है, Huroof मुफरद, Huroof मुरक्कब। अभी आप लोग Huroof के बारे में पढ़ रहे हैं और आगे यहाँ पर भी मैं आप लोग को Huroof के बारे में ही पढ़ा रही हूँ, यानी कि अभी समझिए कि आप लोग इल्म हिज्जा पढ़ रहे हैं।
तो इल्म हिज्जा यानी कि huroof के बारे में मैं आप लोगों को और थोड़ी जानकारी दे देती हूँ ताकि कहीं से भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे इल्म हिज्जा से तो आप लोग छोड़ कर नहीं आए। तो देखिए यहाँ पर अलिफ़ को तो आप जानते हैं, अलिफ़ की दो किस्में होती हैं, दो टाइप। पहला है Alif mamdudah और दूसरा है Alif maqsurah. Alif mamdudah उस तरह के अलिफ़ को कहते हैं जिसको खींच कर पढ़ा जाए, और खींच कर कब पढ़ा जाएगा? जब उस अलिफ़ के ऊपर मद हो। जैसे कि अलिफ़ के ऊपर मद है आ और म, आम, यानी कि इस अलिफ़ को हम लोग खींच कर पढ़ रहे हैं, आम, आदाब, ठीक है, आराम, यानी कि ये जो अलिफ़ है इसके ऊपर मद लगा हुआ है, इसी वजह से हम लोग इसको खींच कर पढ़ रहे हैं। तो Alif mamdudah को पहचानने का ट्रिक यही है कि उस अलिफ़ के ऊपर मद लगा रहेगा, तभी तो उसको हम लोग खींच कर पढ़ेंगे ना, आम, आदाब, आराम, ठीक है। तो जिस अलिफ़ को खींच कर पढ़ा जाए उस तरह के अलिफ़ को कहते हैं Alif mamdudah, याद रखिएगा। और उसका उल्टा मतलब उसकी का ठीक अपोजिट होता है Alif maqsurah, इसको खींच कर नहीं पढ़ा जाता है। जैसे कि ज़माना, इसमें मीम में अलिफ़ है तो इसको ज़माना, इसमें जो अलिफ़ पढ़ा जा रहा है इसको मतलब हम लोग पढ़ तो रहे हैं लेकिन खींच कर नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये जो अलिफ़ है ये क्या कहलाएगा? Alif maqsurah कहलाएगा। अनाज, इसमें भी अलिफ़ है लेकिन हम लोग आम की तरह खींच कर नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस अलिफ़ को क्या कहेंगे? Alif maqsurah कहेंगे। अनार, इसमें भी क्या है? अलिफ़ है लेकिन ये Alif maqsurah है। तो जिस अलिफ़ को खींच कर पढ़ा जाए उस तरह के अलिफ़ को कहा जाता है Alif mamdudah, और जिस अलिफ़ को खींच कर ना पढ़ा जाए उस अलिफ़ को कहा जाता है Alif maqsurah, याद रखना है। और Alif mamdudah को पहचानने का ट्रिक ये है कि उस अलिफ़ के ऊपर मद पाया जाएगा, क्योंकि मद पाया जाएगा तभी तो हम लोग उसको खींच कर पढ़ेंगे ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा है नून। नून को भी आप लोग जानते होंगे। नून की दो किस्में होती हैं, इनकी दो दो टाइप। पहला है Noon jahirah, दूसरा है Noon gunna. Noon jahirah उस तरह के नून को कहते हैं जिसको ज़ाहिर करके पढ़ा जाए। जैसे कि शान, नून को पढ़ रहे हैं हम लोग, लिखा भी है और हम लोग पढ़ भी रहे हैं। शान, आन, यहाँ पर मान लिख देते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल छूट गया, कोई दिक्कत नहीं है। शान, आन, मान, जान, कुछ भी हो, मतलब कि जिस नून को लिखा भी जाए और पढ़ा भी जाए उस तरह के नून को कहा जाता है Noon jahirah. और Noon gunna जो होता है ना, उस नून को कहते हैं जिस नून को लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ते नहीं है, मतलब उस नून को मतलब हल्का आधा पढ़ा जाता है, नाक से पढ़ा जाता है, नाक से पढ़ा जाता है। जैसे कि माँ, माँ, जब आप लोग माँ बोलेंगे माँ, यानी कि इसमें जो नून है उसको हम लोग नाक से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के नून को कहा जाता है Noon gunna. और Noon gunna में जो होता है ना, बीच में नुक्ता नहीं होता है। देखिए ये जो नून है इसके बीच में नुक्ता पाया जा रहा है, बिंदु पाया जा रहा है, नहीं पाया जा रहा है। और Noon jahirah में बीच में नुक्ता पाया जाता है, यानी कि बीच में बिंदु पाया जाता है। तो याद रखिएगा, जिस नून के बीच में बिंदु पाया जाए उस तरह के नून को कहते हैं Noon jahirah, और जिस नून के बीच में बिंदु यानी कि नुक्ता नहीं पाया जाए उस तरह के नून को कहा जाता है Noon gunna, ठीक है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि बीच में नुक्ता पाया भी जाता है लेकिन उसको हम लोग नाक से पढ़ते हैं।
तो भी वो क्या कहलाएगा, नून गुन्ना कहलाता है। लेकिन बस ये मतलब ये हर जगह काम नहीं करता है। कभी कभी ऐसा होता है ना कि नून के बीच में बिंदु पाया जाता है लेकिन उसको हम लोग नाक से पढ़ते हैं, वो नून जो है नून गुन्ना होता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि जिस नून को नाक से पढ़ा जाए, माँ, मीम में अलिफ जुड़कर माँ और नून गुन्ना, माँ, जहाँ, में, ठीक है। तो ये सभी में, ये सभी लफ्ज़ जो है ना, इसमें नून जो है ना, नून, इसको हम लोग नाक से पढ़ रहे हैं, तो इस तरह के नून को क्या कहेंगे, नून गुन्ना कहेंगे। और जिस नून को ज़ाहिर करके पढ़ा जाए, शान, आन, बान, यानी कि पूरा का पूरा नून पढ़ दिया जाए, उस तरह के नून को कहते हैं Noon jahirah. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, वाव के बारे में समझते हैं। वाव की तीन किस्में होती हैं। वाव वाव जो है ना, ऐसा लगता है वाव बोला जा रहा है, ठीक है। तो वाव की तीन किस्में होती है, वाव के तीन टाइप। पहला है Waw maroof, दूसरा है Waw majhool और तीसरा है Waw madulah, ठीक है। Waw maroof, Waw majhool, Waw madulah, ठीक है। Waw maroof उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको खींच कर पढ़ा जाए, यानी कि उसके पहले पेश आए और उसको खींच कर पढ़ा जाए, जैसे कि दूर, नूर, ज़रूर, शुरूर, शऊर, यानी कि इस तरह के वाव को हम लोग खींच कर पढ़ते हैं, तो इसको कहेंगे Waw maroof. लेकिन उस तरह के वाव जिसको खींच कर ना पढ़ा जाए, उस तरह के वाव को कहा जाता है Waw majhool, जैसे कि शोर, मोर, चोर, ठीक है। इसमें वाव को तो पढ़ा जा रहा है लेकिन खींच कर नहीं पढ़ा जा रहा है, जैसे कि दूर था, नूर था, ज़रूर था, शऊर था, शुरूर था, तो इसको हम लोग खींच कर पढ़ रहे थे वाव को। लेकिन शोर, मोर, चोर, इसको हम लोग जल्द ही पढ़ दे रहे हैं, यानी कि खींच कर वाव नहीं पढ़ रहे हैं, तो इस तरह के वाव को कहते हैं Waw majhool. अब बोलेंगे शोर तो अच्छा नहीं लगेगा ना, एक बार बोला जाता है शोर, चाहे चोर, चोर हम लोग खींच कर वाव को थोड़ा ना पढ़ते हैं, चोर बोलते हैं, चोर आया है या फिर चोर भाग गया, चोर तो नहीं बोलते हैं, यानी कि इसमें जो वाव है उसको हम लोग खींच कर नहीं पढ़ते हैं, तो इस तरह के वाव को क्या कहेंगे, Waw majhool कहेंगे, ठीक है। तो शोर, मोर, चोर, ये हो गया Waw majhool, मतलब कि इसमें जो वाव है वो Waw majhool है। आगे बढ़ते हैं, Waw madulah उस तरह के वाव को कहते हैं जिसको तो लिखा जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता। जैसे कि यहाँ पर देखिए, ये ख्वाहिश लिखा गया है लेकिन ख्वाहिश पढ़ा नहीं जाएगा, पढ़ा जाएगा ख्वाहिश, यानी कि इसमें वाव है लेकिन इसको पढ़ा नहीं जा रहा है, क्या पढ़ा जा रहा है, ख्वाहिश, ख्वाहिश नहीं ख्वाहिश। उसी तरीके से ख्वाब तो लिखा गया है लेकिन ख्वाब पढ़ा नहीं जाएगा, ख्वाब पढ़ा जाएगा, ख्वाहिश, ख्वाब, ठीक है। तो इस तरह के वाव को कहा जाता है Waw madulah, जिसको लिखा तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लास्ट है याए, ये को याए भी बोला जाता है। देखिए अलग अलग, मतलब आप यूँ कह सकते हैं ना, क्षेत्र एरिया का फ़र्क डिफरेंस होता है। कुछ लोग जो है ना अलिफ बे पे इस तरह पढ़ते हैं, कुछ लोग अलिफ बा पा इस तरह पढ़ते हैं। तो मतलब एरिया के हिसाब से जो है ना लैंग्वेज भी चेंज होते रहता है और थोड़ी बहुत डिफ्रेंसिएशन आती ही रहती है। तो कुछ लोग ये को ये बोलते हैं, कुछ लोग ये को याए बोलते हैं। तो आप लोग इसको याए ही बोलिए। याए की दो किस्में यानी कि दो टाइप होते हैं, Yaye maroof और Yaye majhool. Yaye maroof जो है ना छोटी ये को कहते हैं, ये छोटी ये को, मतलब सिंपल मैं बोल दे रही हूँ ताकि आप लोगों को ज़्यादा दिमाग ना लगाना पड़े। Yaye maroof उस तरह के ये को कहते हैं जिसको खींच कर पढ़ा जाए। छोटी ये रहेगा तभी तो खींच कर पढ़ा जाएगा ना, तो छोटी ये को हम क्या कहते हैं, Yaye maroof. और Yaye majhool जो है ना बड़ी ये को कहते हैं, ये है बड़ी ये, बड़ी ये को Yaye majhool कहा जाता है। तो Yaye maroof I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, जिसको खींच कर पढ़ा जाए, जैसे कि गरीब, अमीर, गरीब, इसमें जो है ना ये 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 छोटी ये है, ठीक है, क्योंकि इसके पहले जो रे के नीचे ज़ेर लगा हुआ है, रे के नीचे ज़ेर और ये जुड़कर री बन जा रहा है, ठीक है, तो गरी और बा, गरीब, यानी कि इस ये को खींच कर पढ़ा जा रहा है। उसी तरीके से अमीर, शरीफ, तो ये जितने भी लफ्ज़ हैं इसमें जो ये है ये छोटी ये है जिसको खींच कर पढ़ा जा रहा है, इस वजह से इस ये को कहेंगे Yaye maroof. और उसी तरीके से Yaye majhool उस तरह के याए को कहते हैं जिसको खींच कर नहीं पढ़ा जाए, जैसे कि शेर, जेल, देर। शेर सीन के बाद जो ये है ये ये बड़ी ये है, उसी तरीके से जेल में ये जो ये है ये बड़ी ये है, उसी तरीके से देर में ये जो ये है ये बड़ी ये है, ठीक है। तो शेर, इसमें ये को खींच कर नहीं पढ़ रहे हैं, शेर, जेल, देर, हम लोग फटाफट पढ़ दे रहे हैं। तो इस तरह की याए को क्या कहा जाएगा, Yaye majhool कहा जाता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अलिफ की दो किस्में, नून की दो किस्में, वाव की तीन किस्में और याए की दो किस्में, ठीक है। अगर समझ में आया है तो एक बार कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बता दें कि हाँ हमें चीज़ें समझ में आई है और आज का क्लास ज़बरदस्त लगा है, कैसा लगा है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखकर भर भर के बता देना है, क्योंकि आप लोग कमेंट करके बताएंगे, कमेंट में लिख कर बताएंगे तभी तो हमें पता चलेगा कि हाँ आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही है और एक तरह से संतुष्टि मिलता है, ठीक है। तो समझ में आया है और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक तो बनता है। अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दें और इस बात पर शेयर कर दें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। यहाँ तक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हालांकि इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर अपलोड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो ज़रूर जुड़े। Gyapan academy official Telegram channel का नाम है। आप लोग के मोबाइल में अगर टेलीग्राम ऐप है तो सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, नहीं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया गया है। ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कीजिए और ज्वाइन कर लीजिए। तो टेलीग्राम चैनल पर इसका पीडीएफ भी डाल दिया जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। बस मैं ये कहती हूँ कि जिस भी तरीके से आप लोग कॉन्टेंट अपने पास रख रहे हैं, चाहे पीडीएफ ले रहे हैं, चाहे स्क्रीनशॉट ले रहे हैं, तो बस उसको रिवाइज़ करते रहिए, अंडरलाइन करके, हाईलाइट करके उसका जीरोक्स निकलवा लीजिए और अंडरलाइन और हाईलाइट करके इसको रिवीजन करते रहिए ताकि चीज़ें आप लोगों के माइंड में लंबे समय तक फिट रहें। ठीक है, तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। अब आप लोग इसके नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए, बहुत जल्द इसका अगला वीडियो अपलोड हो जाने वाला है। बीच में अगर एक दो दिन वीडियो अपलोड नहीं हो पाता है तो आप लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है, प्रीवियस वीडियो देखकर आप लोग रिवीजन कर लीजिएगा। और वैसे भी जिस दिन वीडियो अपलोड नहीं हो पाता है तो वो आप लोगों का कंसर्न दिखाई देता है, आप लोग पूछने लगते हैं कि क्यों वीडियो अपलोड नहीं हो पाया, तो ये हमारे लिए खुशी की बात होती है। आप अपने पढ़ाई के प्रति कितना मोटिवेटेड है वो मोटिवेशन दिख जाता है, आप अपने पढ़ाई के प्रति कितने एक्साइटेड हैं ये दिख जाता है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी बात है। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन नहीं लें, उर्दू कवायद को सिलसिलेवार तरीके से धीरे धीरे कंप्लीट कराया जा रहा है और बस टेंशन नहीं लेना है। इसी तरीके से हम लोग सिलसिलेवार तरीके से उर्दू कवायद को कंप्लीट करेंगे और आप लोग उर्दू कवायद के मास्टर माइंड बन जाने वाले हैं। Urdu grammar से एक भी क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आएंगे, ये तो मैं आप लोग को पहले ही विश्वास दिला चुकी हूँ। तो इसी विश्वास और इसी भरोसे के साथ आप लोग जुड़े रहें Gyapan academy के साथ, क्योंकि आप सभी लोग जो है ना विश्वास और भरोसे से जुड़े हैं Gyapan academy के साथ। ठीक है, और इस विश्वास, इस भरोसे को बनाए रखने की जिम्मेदारी हमारी है, हम अपनी पूरी जी जान लगा देते हैं। ठीक है, तो आप लोग जुड़े रहें बस इसी तरीके से, प्यार और सपोर्ट इसी तरह बनाए रखें, वीडियोस को शेयर वगैरह करते रहें और कुछ नहीं। तो चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।